यूपी के मत्रा में बागाई बॉडर पर पुलिस की बदमासों से मुढवेड हुई है थाना फरे पुलिस और एसोजी टीम ने मुढवेड के बाद द्यापारियों से चौर बसूली करने वाले हिस्ट्री सीटर समेट नौ बदमास ग्रप्तार किये हैं जिन में से दो बदमास पुलिस की जवावी फाइरिंग में घायल हो गए इनके कद जैसे भारी मात्रा में असला परामद हुआ है बता दे कि बदमास ओम प्रकाश उर्थ ओपी और महिंद्र पाल के पैर में गोली लगी है महिंद्र पर हत्या और रंगदारी सहित लगबग आदा दर्दन मुगद में डर्ध है अज एक गुडवर करते हुए एक मजारिया हिस्टी सीटर जो महिंद्र पाल सिंग जिसका नाम है पिछले काफी दिनों से ओल के ब्यापारियों से एक्स्टार्शन कर रहा था और उनसे चवथ हुसोली का प्रयास कर रहा था जिसके संबन्द में थाना फरा पर अभियोग पंजेकरित था आज ये सूचना पर की उसका मुवमेंट इधर हो रहा है ओल के पास बागई बारडर पर थाना फरा और एसोजी की कीम द्वारा उसकी घेराबंदी की गई गेराबंदी के दौरान उसके द्वारा पुलिस पारटी पर फायर किया गया जिसके जवाब में पुलिस ने फायर किया और महेंदर पाल के पायर में गोली लगी है उसके एक साथी ओम परखास के भी पायर में गोली लगी है उसके साथ कुल साथ और बेक्ति थे जिनको पुलिस ने घेरावंदी करके गिरफतार किया है इनके पास से एक 9mm की पिश्टल जो संदिग्ध है उसके साथ एक अबायद तमंचा और 5-315 बोर की राइफलें बरामद हुई है जनकी सब की जांकिजा रही है इनके साथ पकड़े गए हर बेक्ति अपरादि गत्वित की जांच की जा रही है और उनके खिलाब क्या मुकदमें है इसकी जानकारी की जा रही है इस बीच महेंदरपाल और इन लोगों का जो सेंटर था वो भरतपुर था और हम लोग भरतपुर पुलिस से भी जानकारी इनके बारे में कर रहे हैं अभियोतों को गिरफतार करके बैदानिक कारवाई की जाए है